કરી શકે ના કોઈ તારા ગુણોના સરવાળા, યુગો સુધી જળહળશે ભુવન ભાનુના અજવાળા. યુગો સુધી ઝળહળશે ભુવન ભાનુના અજવાળા. હો કેમ ભૂલીશું તુજને ઓ જિન શાસનના રખવાળા, યુગો સુધી જળહળશે ભુવન ભાનુના અજવાળા.
पूज्यपद गुरुदेव श्री भुवन भानु सूरीश्वर जी महाराज के आशीर्वाद और प्रेरणा से, सरस्वती की कृपा दृष्टि से विश्वहित चिंतक जैनाचार्य विजय रत्न सुंदर सूरीश्वर जी महाराज साहिब से आज हमें जुड़ने का मौका मिला है। गुरुदेव, जीवन का अर्थ हो आप, जीवन का भावार्थ हो आप, शास्त्रों का गाथार्थ हो आप। आप श्री में जो ज्ञान समाया हुआ है, जो त्याग इन्होंने अपनाया हुआ है, इसकी कल्पना करना कठिन है।
ऑडियंस को देख करके आसमान से जा रहा कौवा नीचे उतर आया, कोयल के बाजू में बैठा और उसने भी अपना गला खुला कर दिया। आपको मालूम है जो होना था वही हुआ। सभी ने पत्थर उठाया, कौवे को मारा। उड़ाने का प्रयास कौवे को था, मगर कौवे के साथ कोयल को भी उड़ना पड़ा। कोयल दूसरे पेड़ पे जाकर के बैठी, वहाँ गीत शुरू किया, वहाँ ऑडियंस I, वही रिपीटेशन, कौवा वहाँ गया, वहाँ भी मार खाया। चार बार ऐसा होने के बाद कौवा कोयल को ये कहता है कि बहन, तेरा रंग भी काला, मेरा रंग भी काला, पेड़ पर तू भी बैठती है, पेड़ पर मैं भी तो बैठता हूँ, आसमान में तू उड़ती है तो मैं भी उड़ता हूँ, मगर समझ में नहीं आता है कि तेरे कंठ को सुनने के लिए लोग पागल और मैं जैसे ही गला खुला करता हूँ लोग पत्थर मारते हैं। बड़ी गंभीरता से सुनना। कोयल ने बोला क्या चाहते हो? मैं चाहता हूँ कि इंडिया में रहना नहीं है, मैं फॉरेन चला जाता हूँ, यहाँ के लोग कदरदान नहीं है, वहाँ जाकर के गला खुला कर दूंगा, यहाँ जो पत्थर खाता हूँ वहाँ कहीं शायद ये नहीं हो। बड़े प्यार से कोयल ने कौवे को इतना ही कहा कि भाई आप जहाँ भी जाना चाहते हो वहाँ मज़े से जाओ, मगर एक मेरी राय है। क्या राय है? गला यहाँ छोड़ के जाना, क्योंकि ये गला लेकर के तुम जहाँ भी जाएंगे वहाँ मार खाने के सिवा आपके पास कुछ नहीं। आज दो तीन बात आज के Pravachan में करना चाहता हूँ।
एक बात मैं बोलूं उसमें हाँ मत बोलना, आपके दिमाग में जो हो वही बात बताना। आपके जीवन को मस्ती में लाने के लिए आपको क्या चाहिए? यदि कोई पूछे कि मन की शांति, चित्त की प्रसन्नता, खुशी, हैप्पीनेस, ये शब्द तुमने डिक्शनरी में बहुत पढ़े हैं या किसी मुनि भगवान के मुंह से सुने हैं, आपका अनुभव नहीं है। यदि आप अनुभव पाने के लिए चाहते हो तो मैं गंभीरता से आपको पूछना चाहता हूँ, क्या करेंगे तो आपको हैप्पीनेस महसूस होगी, क्या करेंगे तो शांति का अनुभव होगा, हर जगह तुम्हारे लिए welcome का भाव कैसे बन पाएगा? आप न बोलो, मैं ही बोल दूं। आपको लगता है संपत्ति मिल जाएगी, मेरे हर प्रॉब्लम सोल्व हो जाएंगे। और ये कोयल और कौवा का दृष्टांत ये कहता है, गला छोड़ के नहीं जाओ तो कहीं भी मार पड़ेगी। आपका नेचर, स्वभाव जब तक नहीं बदलेगा, कहीं भी जाओ आपको दुख के सिवा कुछ नहीं होगा। Now I would like to ask you, आप सब कुछ बदलना चाहते हो, आपके नेचर को बदलना चाहते हो। मैं एक छोटा सा प्रश्न आपको पूछूं, परमात्मा यदि आपको वरदान दे कि किसी एक व्यक्ति का नेचर तो बदल जाएगा, तेरी ताकत है, आप किसका नेचर बदलेंगे? नहीं समझे तुम? परमात्मा यदि आपको वरदान दे कि तू जहां भी रहता है वहां कोई एक व्यक्ति का नेचर तू 100% बदल सकता है, तेरे हाथ में वो ताकत देता हूं, इनके सर पे हाथ रख देना, उनका नेचर अच्छा हो जाएगा। आप किसका नेचर बदलने का प्रयास करेंगे? તમારું પોતાનું ને? એટલે બગડેલું નેચર છે, નક્કી થઈ ગયું ને? આજ મારે કેવું હતું તમે माने आपने ये तो पक्का कर दिया कि गुरुदेव मेरा खुद का नेचर बिगड़ा हुआ है, ये पक्का हो गया ना? माने मुझे कहते हो कि आप हृदय से मानते हो, नहीं ये बात मत हो। सारी दुनिया ये कहती है मेरी पत्नी का नेचर बिगड़ा, बेटे का नेचर बिगड़ा, माँ बाप का नेचर बिगड़ा, गुरुदेव मुझे परिवार से बनती नहीं है क्योंकि पप्पा का नेचर बराबर नहीं, मम्मी का नेचर बराबर नहीं, बेटे का। कभी भी आपको लगा कि गुरुदेव जिम्मेदार मैं हूँ, मेरा नेचर अच्छा नहीं है, आपको क्या लगता है? हृदय से मैं पूछना चाहता हूं, सब गलत है कि मैं ही गलत हूं? अध्यात्म जीवन की शुरुआत, कौवा कहां भी जाएगा मार खाएगा क्यों वो गले लेके जाएगा। तुम कहां भी जाएंगे बिगड़े हुए नेचर से आपका काम नहीं बनेगा। नहीं है सो जन्म बार बार, किसके लिए? एक ही चीज के लिए, आपका स्वभाव सुधारने के लिए। ऐसा जन्म दुनिया में कोई नहीं है। संपत्तिवान धर्मी नहीं भी बन सकता है, सौंदर्य जिसके पास पर्याप्त है वो धर्मी नहीं भी बन सकता है, सत्ता जिसके पास है वो धर्मी नहीं बन सकता है, मगर जिसके पास अच्छे नेचर की पूंजी है वो धर्मी बने बिना कभी रहता नहीं है। I would like to ask you, आपकी इच्छा क्या है? संपत्ति चाहिए, सत्ता चाहिए, सौंदर्य चाहिए, स्वास्थ्य चाहिए, संबंध चाहिए, या मेरे पास अच्छा स्वभाव चाहिए?
हाँ, सच मानते हो? तो अब एक दूसरी बात बताऊं, ये जो मैंने 5 बात बताई ना, वो आपके चाहने पर भी आपके पास नहीं आ सकती है। संपत्ति आप चाहते हो नहीं आ सकती है, सत्ता नहीं आ सकती है, स्वास्थ्य नहीं आ सकता है, सब कुछ पराधीन है। But if you would like to, आप यदि आपके खुद के नेचर को बदलना चाहते हो, कोई रोकने वाला नहीं है। सच बोलो, आपके मन में दो बात पक्की हो गई, मेरा नेचर मैं बदलना चाहता हूँ, और यदि मैं मेरा नेचर बदलना चाहता हूँ तो मुझे रोकने वाला कोई नहीं है। पक्का? अभी आगे चलूँ, दो तीन बात आज आपके सामने। आपके जीवन में गति चाहिए कि गीत चाहिए? एक गति और गीत। आपने कभी ये गाँव, ये वेलाल गांव है ना, शहर नहीं ना, सिटी नहीं ना, बराबर है। आपने ये कोई, मुझे तो मालूम नहीं, मगर विहार करते करते कई किसानों को मैंने देखा है, वो जब खेत में बीज डालते हैं ना, आपने देखा होगा, चाहे बारिश हो चाहे धूप हो, मगर वो बीज डालते डालते हमेशा के लिए गीत गाते गाते डालता है। शायद देखा होगा, मैंने तो बहुत देखा। हम विहार करते जाते हैं तो वो किसान जब घूमता है ना खेत में, और उनकी भाषा में, मगर गीत गाते गाते वो बीज डालता है। गति भी है और क्या है, गीत भी है। અને અહીંયા ખબર નથી, હમણાં જે નવી જનરેશન છે ને ખબર નહીં હોય કે છાશ વલોવવાની હોય, આ બધું ભૂલી ગયા લોકો. પણ તમે જોયું હોય ગામડામાં વલોવે ને ત્યારે એમાં પણ ગીત ગાતા ગાતા વલોવે. ગમ્મર વલોવણું ચાલતું હોય અને એમાં પણ ગીત હોય. गांव की एक ही पहचान है गति के साथ गीत, और शहर की एक पहचान है सिर्फ गति, गीत गायब। What you wish. गीत माने प्रसन्नता है, गति माने विकास है। आपके पास विकास है कि प्रसन्नता है? वेलाल में तुम जब थे या वेलाल से जब तुम अहमदाबाद या बंबई कहीं भी चले गए, गति आ गई आपके पास। शायद यहाँ आपका छोटा मकान था, बड़ा बंगला बन गया। शायद यहाँ आपके पास साइकिल नहीं थी, वहाँ 2 3 4 गाड़ी आ गई हो। छोड़ो ये सब बात, सिर्फ मुझे इतना बताओ आपके पास गति भी है कि गीत भी है? मेरे पास गति है। गुरुदेव की कृपा से, परमात्मा की करुणा से 327 पुस्तक लिख पाया। गति भी है, गीत गति से भी महत्वपूर्ण है। कभी चेहरे पे उदासीनता नहीं, with smile, with happiness, with peace of mind, चाहे कहीं भी जाता हूं। मैं आपको पूछना चाहता हूं, आपकी चॉइस क्या, गति के गीत? दो में से एक यदि आपको मिल जाए, गति रुक सकती है मगर गीत आपके पास आ सकता है। What is your choice, what you would like to have? गति चाहिए कि गीत चाहिए? आपके मन में वो ही बोलना, गीत और गति दोनों तो कोई विरोध नहीं मेरे पास है। यहां बैठने वाले को पूछना आपके पास गति है कि गीत है, आपके पास क्या है?
सच बोलो, गीत क्यों गायब हो गया? नहीं मुझे बताओ। गति के साथ गीत बन सकता है, विरोध नहीं है, मैं गवाहूं इनका। चाहे तुम कितने भी आगे निकल जाओ, आपकी हैप्पीनेस को डिस्टर्ब करने की ताकत बाहर की गति की नहीं है। आपसे मैं पूछना चाहता हूं, गति के साथ गीत तो मेरे पास एक समय था, गति शायद कम थी मगर पर्याप्त गीत था। मुझे मालूम नहीं, फिर भी यहाँ बैठने वालों को पूछूं, તમારા પિતાજી આગળ જે પ્રસન્નતા હતી એ તમારી આગળ ખરી? હા બોલો કે ના બોલો? તો આવો સોદો કેમ કર્યો? नहीं मुझे बताओ, आपको आज बोलना पड़ेगा कि ये तुम्हारा अनुभव यदि है कि गुरुदेव पिताजी के पास जो शांति, मस्ती, प्रसन्नता, प्रेम सब कुछ था, તમને ખબર નથી। તમે તો આમ બુદ્ધિશાળી લાગો છો પણ થોડા ઓછા। તમને ખબર છે આ ગામમાં છે ને, આ વેલાલ ગામમાં અહીંયા મહિને તમે ખાલી 50,000 રૂપિયા સારા માર્ગે ખર્ચો ને તમે આખા ગામના નગર શેઠ થઈ જાઓ. ત્યાં 5 લાખ ખર્ચો ને તમારો કોઈ ભાવ પૂછતું નથી। કેમ હું ખોટું બોલ્યો? હે તો તમે કેમ અહીંયા આવતા નહીં? સાચું તો બધું છે ભાઈ, ત્યાં કામ શું છે? ત્યાં એક મહિનાના ખાલી 50,000 સારા માર્ગે તમારા ઘરની બહાર બેસીને કોઈને 2,000, કોઈને 1,000, 10,000 આપો ભાઈ, કબૂતરને અનાજના દાણા નાખજે, અમારા તરફથી પરમાં પાણી ભરજે, આ ગોવાળિયાને મારા આ ગાયને મારા તરફથી ગોળ અને ખોળ ખવડાવજે. તમને નથી લાગતું કે આટલામાં તમે ગાંડા થઈ જાઓ? આખું ગામ તમને નગર શેઠની પદવી આપી દે. પદવી માટે નથી કહેતો, પણ તમને એમ લાગે કે ગુરુદેવ શું મજા આવે છે અહીંયા. આટલી સીધી સાદી વાત તમારા મગજમાં બેસતી કેમ નથી? શું આ મેં કીધું ને, કામ તો બતાવ્યા. અને આમે ઘરે શું કરો છો? તમને કદાચ ખબર નથી તો मैं बताऊं। बरसों पहले मैं सूरत में चातुर्मास था, एक पिताजी मेरे पास आए, जो तुम्हारा प्रश्न था ना वही मैं बताना चाहता हूँ। महाराज साहब बनासकांठा में अद्भुत घर है, परमात्मा का नयन में मंदिर है, संप्रति महाराजा की प्रतिमा जी है। 2-2 घंटा भगवान के सामने बैठे तो जम के बैठे, और महाराज साहब शाम को बाहर ખાલી ખાટલો નાખીને બેસી જઈએ અને ગામના માણસોની ખાલી સુખ સાધા પૂછે ને માણસ સાહેબ ગામ ભયો ભયો એવું દૂધ, એવા ઘી, એવા દહીં આપીને જાય. માણસ સાહેબ કોઈ ચિંતા નહીં. માણસ સાહેબે બનાસકાંઠા છોડીને સુરતમાં આવ્યા. હું તમને વેદનાની વાત કરું, નો કોમેન્ટ. મારા સાહેબ સ્થિતિ એવી છે કે બજારમાં જાઉં છું ને તો દીકરો કહે છે પપ્પા આ ઉંમરે એ ધંધો છૂટતો નથી, અને ઘરમાં છે તો દીકરાની વહુ કહે છે આખો દી ઘરમાં હું બે તો જાઉં ક્યાં માંગો? તમે સમજ્યા ને સાહેબ? આ સ્થિતિ, ઘરમાં વહુને ન ગમું, બજારમાં દીકરાને ન ગમું, છતાં બનાસકાંઠા જઈ શકતો નથી.
अब जीवन का एक गोल बना दो, नहीं है सो जन्म बर्बाद। गति तो देव गति में भी मिल सकती है, मगर गीत कहाँ? गुरुदेव गति का विरोध नहीं, गीत के साथ। एक किसान यदि गीत के साथ गति जा सकता है, एक दही में से छाछ बनाने के बाद गति के साथ आप गांव में चले जाओ, हर जगह आपको गीत का दर्शन होगा। ઘંટી હોય ને ઘંટી જોઈ છે કે ગઈ? મ્યુઝિયમમાં રાખવી પડશે હમણાં. કોઈ વિરોધ નહીં. પણ ગામડામાં તમે સરપંચ બરાબર છે, ખ્યાલ છે ને, તમે આમ અનાજના દાણા નાખે ને એમાં પણ બહેનો ગીત ગાતા ગાતા નાખે. આપણને એમ લાગે કે આ બધી જ ગતિની વાત છે. વલણું ગતિ, અનાજના દાણા ગતિ, ઘંટીમાં અનાજના દાણા ગતિ, ખેતરમાં અનાજ દાણા નાખો ગતિ, અને ગતિની સાથે ગીત. તમારી આગળ ગીત કેમ ગાયબ થઈ ગયા? Why you are not happy? आप मुझे बताओ कि ये लॉस तुमने कोई मामूली लॉस लगता है तुमने? मेरी दृष्टि से सबसे बड़ा लॉस ये है, चाहे तुम 5 करोड़ के मालिक बन गए, तुम अंदर से रोते हो, भले तुम प्रकट नहीं करते हो। एक समय तुम अपने आप से टैली करो तो पता चलता है गुरुदेव क्या एक मस्ती, एक शांति, एक प्रसन्नता दी, सब कुछ खत्म। आप रिवर्स में नहीं आ सकते हो क्या? मैं एक छोटी सी बात बताऊं, गलत लगे, मेरा 7 साल के पहले बाईपास का ऑपरेशन हो गया। कहाँ था मालूम है? ब्रीच कैंडी में, और वो भी फर्स्ट क्लास का रूम था, सामने सी फेस था, पूरा दरिया अरबी समुद्र। करीबन 15 दिन रहना हुआ। कोई उपास रहे ऐसा तो नहीं होता है ना, नहीं होता है ना। ऑपरेशन के लिए गया था ब्रीच कैंडी, बाईपास का ऑपरेशन हो गया। ऑपरेशन के बाद 5-7 दिन रहना पड़ा डॉक्टर के हिसाब से, और जैसे ही डॉक्टर ने बोला you can go, discharge मिला, मैं सीधा उपास में आ गया। बराबर है? सच बोलो, ब्रीच कैंडी जैसी सुविधा उपास में तो नहीं होती है ना, सी फेस, एयर कंडीशन नहीं ना। फिर भी मैं उपास में आया। कई लोगों ने मुझे पूछा क्यों गुरुदेव ऐसा ब्रीच कैंडी छोड़ के उपास में क्यों चले गए? मैं बोला था भाई ऑपरेशन के लिए गया था, ऑपरेशन हो गया, वापिस उपास में आया। બરાબર છે? હવે તમને પૂછું, તમે વેલાલથી અમદાવાદ કે સુરત કે મુંબઈ કેમ ગયા? નહીં બોલો. પૈસા ભાઈ, પૈસા સરસ પૈસા કમાવા ગયા ને, હવે લાગે છે આમ કમાઈ ગયા તો હવે અમદાવાદ છોડીને આવી જાઓ વેલાલ પાછા.
નહીં, હવે શેનો પણ હોસ્પિટલમાં રહેવાનું મોહ હોય અને સાજા ત્યાં બાજુ હોસ્પિટલમાં રહો તો તમારે જેવા પૂછો હે સાહેબ હવે ક્યાં સુધી? તો આજે હું આવ્યો તો તમને પૂછ્યું હવે ક્યાં સુધી અમદાવાદ રહેવું છે, આવો વહેલા. नहीं आने में आपको कोई रीजन क्या है? What is the reason why you don't come back? No answer. हाँ, શું
છોકરા તમારે જવાનું, છોકરા ક્યાં આવવાના? તમારે જવાનું, છોકરા ક્યાં આવવાના?
घर तो था ना तुमने, घर नहीं नहीं, तुम्हारे पास घर था, तुमने जानबूझ के बेच दिया है, था ना। यहाँ तो रोड पे तो नहीं रहते थे ना। आप ये बोलो कि गुरुदेव we are not interested here, सीधा बोलो ना। नहीं, यही मानसिकता। जिस दिन तुम्हें पता चलेगा, तुम्हें मालूम नहीं, जब आपकी एज होगी ना, बुढ़ापा आएगा ना, तब पता चलेगा ये गति कितनी नपुंसक थी, तब आपको गीत ही काम लगेगा। सारी जिंदगी इनके आपाधापी में खत्म कर दी और आज मेरा खुद का लड़का मेरे पास बैठने के लिए तैयार नहीं। तुमने कभी देखा है? मेरा संसारी गांव दीपला, कभी ना कभी दीक्षा के में भी जाता था तो बोलते थे कि मुंबई ना नगर सेठ है वैसे। पूरे गांव में विनती आती थी भोजन करने के लिए आने की, और अकेले था ही नहीं। आपने वो देखा नहीं, वो यह अनुभव तुमने नहीं किया। फिर से आगे चलूंगा। गीत चाहिए मगर गति, गति चाहिए मगर गति गीत के साथ। और यदि दो में से आपको कोई चॉइस हो कि गीत मिले मगर गति नहीं मिले, और गति मिले और गीत नहीं मिले, मेरा ये कहना है आपकी इच्छा जो भी हो, यदि मैं होता तो मैं गीत नंबर 1 पे रखा, गति नंबर 2 पे, नहीं भी मिले तो I am ready हो। कल मुझे ये बिहार में करता हूँ, हजारों लाखों के लोगों के बीच में Pravachan भी करता, सब कुछ करता हूँ, मेरे गीत को सही फर्क करके। कभी भी मुझे लगे मेरी प्रसन्नता डिस्टर्ब होती है, कल मैं सब खत्म कर सकता हूँ। मेरी प्रसन्नता का बलिदान देकर के ये सफलता का मुझे कोई आनंद नहीं है, नो नथिंग एल्स। आप चेक करना। नहीं ऐसो जन्म बार बार। गति तो बैल के पास भी होती है, गधे के पास भी होती है, और बुलेट ट्रेन के पास भी होती है, बराबर है ना, और रॉकेट के पास और विमान के पास। गति क्या करेंगे? बुलेट ट्रेन भागेगी तेज गति से, आदमी के पास ही गति के साथ गीत हो सकता है। नंबर 1, गुरुदेव गति भी चाहिए और गीत भी चाहिए, मगर टॉप प्रायोरिटी गीत नंबर 1 पर, गति नंबर 2 पर। अभी एक दूसरी बात, आप कहीं बगीचा में जाते हो, आपकी आंखों के सामने फूल दिखाई पड़ता है, आप फूल के पास दो विकल्प है, एक फूल के पास सौंदर्य है, दूसरे फूल के पास सुवास है। आपकी चॉइस क्या रहेगी? सौंदर्य और सुवास दोनों है तो बराबर, मगर एक के पास सिर्फ सौंदर्य है और दूसरे के पास सुवास है। What will be your choice? हाँ बराबर। सौंदर्य के साथ सुवास हो तो हम तो बिना नहीं बोलते, मगर गुरुदेव एक फूल सौंदर्य अच्छा है, मगर चाहे तुम कितने भी आगे जाओ सुवास का कोई अनुभव नहीं होता है। एक बार बताऊं, सौंदर्य का दर्शन होता है और सुवास का अनुभव होता है। सुवास का दर्शन नहीं होता है, वो अनुभूति की एक्सपीरियंस। You can see फूल कितना मस्त है वो आप देख सकते हो, मगर फूल के पास सुवास क्या है वो आप अनुभव सकते हो। तो मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, सौंदर्य वो है आपका पुण्य और सुवास वो है आपका गुण। जीवन के फूल के पास गुण की सुवास चाहिए या पुण्य का सौंदर्य चाहिए? What will be your choice? बोलो। आप अब किसी को दूसरे को अंगुली करना ही मत। मैं आपको पूछना चाहता हूं, एक और पुण्य का सौंदर्य जबरदस्त है और दूसरी ओर गुण की सुवास जबरदस्त है। दो में से यदि एक ही आपकी पसंदगी हो, या तो पुण्य या तो गुण, आपकी चॉइस क्या? गीत और गति के बीच में गीत चाहिए, गति नंबर 2 पे। पुण्य और गुण के क्षेत्र में आपकी चॉइस क्या? गुण चाहिए कि पुण्य चाहिए? एक बार मुझे आप हार्टली बोलते हो, मैं इस बार बार इसलिए बोलता हूँ कि तुम्हारे पास जो जवाब बरसों से तुम देते रहे ना, वो नहीं मैं रिपीट करूंगा, वो जवाब आपके जीवन को बदलेगा नहीं। गुरुदेव पुण्य चाहिए मगर गुण के साथ पुण्य चाहिए। सुवास वाला फूल चाहिए, फिर सौंदर्य न हो तो चले, सौंदर्य हो तो बेस्ट है। मगर टॉप प्रायोरिटी गुलाब फूल के बगीचा में जाता हूं सौंदर्य देखने के लिए नहीं, सुवास की अनुभूति के लिए। मैं आपको एक छोटा सा प्रश्न, सच बोलो, करोड़पति हो मगर कृपण हो और गरीब हो मगर उदार हो, आप किसको हृदय में स्थान देंगे? रिपीट, करोड़पति हो मगर कृपण हो और गरीब हो फिर भी उदार दिल का मालिक हो, आप हृदय में स्थान देंगे तो किसको देंगे? बराबर। माने आप उनकी गरीबी नहीं देखते हो, क्या देखते हो? क्या आदमी उदार है, कमाल कमाल कमाल। या 2 रुपया हो तो 2 रुपया, मगर 2 में से 8 आना वो दे सकता है, चाहे वो कितना करोड़पति आदमी हो, मगर बोलेंगे ठीक है पैसा बहन आबाद नहीं।
कोई कहीं चाहे वो पैसा लेके कितना भी बैठा हो, तो मैं इतना पूछना चाहता हूँ, આમ તમને અહીંયા ચલો,
બંધ કરાવવું પડશે. માઇક બંધ કરી દો.
અરે અહીંથી થોડી બૂમ
બેસી જાઓ, ગયો.
ચલો અહીંયા તમે જવાબ તો બધાએ સારો આપ્યો, પણ આમ તમને પૂછી લઉં, મારા જેવો સાધુ તમને અત્યારે આશીર્વાદ આપે કે કૃપણતા સાથે કરોડપતિ બની શકાશે અને ગરીબ રહેવા સાથે ઉદાર બની શકાશે, બેમાંથી તમારી પસંદગી કઈ? તો તમે શું માગો? કોકના માટે તમે બોલ્યા, તમારા માટે સિન્સિયર आपसे मैं पूछना चाहता हूँ, दो में से एक आशीर्वाद आपको मिल सकता है। करोड़पति बन पाएंगे मगर कृपणता साथ में आएंगी, और उदारता आपको मिलेगी मगर गरीबी आपको चिपक के रहेगी। उदारता के साथ गरीबी और करोड़पति के साथ कृपणता, what will be your choice? ये मैं ऐसी बात नहीं करना चाहता हूँ। महाराजा कुमारपाल ने परमात्मा को प्रार्थना की थी, भगवान अगले जन्म में यदि मैं चक्रवर्ती बनता हूँ मगर तू नहीं मिलता है, और एक और यदि तू मिलता है और झोपड़पट्टी में रुझे रहना पड़ता है, तो कुमारपाल महाराजा ने परमात्मा से कहा कि भगवान तेरे साथ झोपड़पट्टी मिले मैं चाहूँगा, मगर तेरे बिना का चक्रवर्ती पद नहीं चाहूँगा। तुमने ये सुना है कि नहीं? जिन धर्म विनिर्मुक्तो मां भवम चक्रवर्ती श्याम चिटोपी दरिद्रोपी जिन धर्माधिवासिता। भगवान किसी के घर में बर्तन साफ करना होगा, किसी के घर में कपड़ा धोना होगा, मजदूरी करूंगा, नौकरी करूंगा, सब कुछ करूंगा, यदि तू मिलता है तो। और पूरा का पूरा चक्रवर्ती का साम्राज्य मिले मगर तू नहीं मिले तो मुझे वो नहीं चाहिए। महाराजा कुमारपाल के हृदय का भाव ये था, आपका भाव क्या? આશીર્વાદ નથી એમ નહીં? આ તો પાછો મારી ઉપર આક્ષેપ છે, મારા આશીર્વાદ ઉપર. મેં આશીર્વાદ આપવા માંગી કમી રાખી છે એમ? મેં આશીર્વાદ આપ્યા હોય, તમને ખબર છે ધોધમાર વરસાદ વરસે પણ રેનકોટ અને છત્રી લઈને ફરે એને વરસાદ કાંઈ ના કરે. તમે પલેડા નદીમાં વરસાદ નથી કે તમે રેનકોટ પહેરીને ફરાય છો? ये तो मेरे मन में क्यों नहीं है गुरुदेव, ये ताकत दे दो, ये ताकत। चाहे गरीबी मिले मगर गुरुदेव उदारता एक बार साथ में आ जाए। तुमने गरीब आदमी की उदारता देखी नहीं है, मैंने देखी है, मैंने खुद ने देखी है। बार बार मुझे जो दृष्टांत बहुत प्यारा है वो दृष्टांत आज आपके सामने रखना चाहूँगा, वो आगर की भिखारन का। मैं आगर एमपी में जा रहा हूँ अभी। मेरा Pravachan था दोपहर को 4 से 5।
और प्रवचन में ऐसे ही छोटा सा एक नियम दिया, 1 रुपया कम से कम भिखारी को रोज देना, ओनली 1 रुपीस, और नहीं दे पाए तो 1000 रुपया की पेनल्टी। आज वो इस नियम के सामने क्या लॉजिक आया था वो चर्चा नहीं करूंगा। करीबन 400-500 की सभा थी, सभी ने 1 रुपये का नियम दिया। और वही टाइम सूरत का एक लड़का आया था जिनकी ओर से संघ पूजन था, सबको रुपया मिला। आज ही नियम दिया था। और मंडप के बाहर एक भिखारन बैठी थी। सबको लगा आज का नियम का पालन आसानी से हो जाएगा, रुपया भी मिला, भिखारन भी मिली और गुरुदेव ने नियम दिया है तो दे दो। शाम को प्रतिक्रमण करने के लिए मैं आगर में बैठा था। एक भाई मेरे पास आए, गुरुदेव आज का जो दृश्य देखा वो दृश्य जिंदगी में कभी देखा नहीं। प्रतिक्रमण में आने के पहले गुरुदेव मंदिर में से बाहर आ रहा था और वहां जहां आपका प्रवचन था ना, वहां जो भिखारन बैठी थी वो भिखारन साड़ी में पैसा संभाल करके आ रही थी मंदिर के पास। और मंदिर में जब भिखारन जा रही थी, मैंने पूछा कहाँ जा रही है? गुरुदेव भिखारन ने मंदिर में जाते हुए कभी देखा नहीं था, पहली बार देखा। वही भिखारन थी, मैं भी प्रवचन में था, मैंने भी रुपया उनको ही दिया था। और भिखारन को पूछा तो अभी कहाँ जा रही है? और महाराज साहब भिखारन का जो जवाब था ना, इतना बोलते वो रोने लगा। मैंने बोला क्या हुआ? महाराज साहब भिखारन ने जवाब दिया कि जिंदगी में बरसों से भीख मांगती हूँ, आज पहली बार करीबन 400 से 500 रुपया भीख में मिला। और थिएटर के पास कभी पैसा नहीं मिलता है, होटल के पास भीख मांगो तो कभी नहीं मिलता है। ये पैसा भी इसलिए मिला कि कोई संत का प्रवचन चल रहा था, वहाँ थी। संत परमात्मा के रिप्रेजेंटेटिव होते तो मुझे मेरे मन में एक भाव आया कि जिंदगी में पहली बार परमात्मा की करुणा से 400-500 रुपया भीख में मिला है, तो जिनकी करुणा से मिला है उनको ही मैं दे दूं, इसलिए आज मंदिर में आया हूँ, 400 रुपये। तुम ये सोच सकते हो गुरुदेव, एक भिखारन जिंदगी में 400 से 500 रुपया भीख में पहली बार, और इनके मन का भाव परमात्मा की करुणा से मुझे मिला है। मेरे मन में आ गया कि सब परमात्मा को दे दूं। गुरुदेव वो भिखारन के साथ मैं दोबारा अंदर गया देखने के लिए, गरीब भिखारन की उदारता को देखने के लिए। भगवान को मैंने देख लिए थे, मगर इस भिखारन को मैं देखने के लिए दोबारा अंदर गया और गुरुदेव पूरी की पूरी साड़ी भंडार पे खाली करके 500 रुपया रख करके प्रभु के सामने वो रो रही थी। What you wish. कोई भिखारन की ये उदारता तुमने देखी है कभी?
एमपी में 2 साल घुमा, कई करोड़पति अबजपति को मिला मैंने व्यासपीठ पर, उनका तो दृष्टांत नहीं दिया, ये भिखारन का दिया मैंने आपको। चाहे वो 10 गाड़ी का मालिक होगा और 10 करोड़ का, मुझे क्या फर्क पड़ता है, तू 10 गाड़ी का मालिक। ये भिखारन का 500 का दान दिल को छू गया। आप क्या चाहते हो? सौंदर्य की सुवास। मजाक मत करो, जीवन का निर्णय बनेगा, अगले जन्म की गति तुम्हारी तय होगी। What you wish, कहां जाएंगे मर के, इससे ही तय होगा। 5000 करोड़ के मालिक बनो। एक बार बताओ तुम्हें, कल मैंने कोटेशन पढ़ा, आज आपके सामने उनको रिपीट करता हूं। आदमी की आधी जिंदगी पैसा कमाने में जाती है। रिपीट याद रखो, आदमी की आधी जिंदगी पैसा कमाने में, आधी जिंदगी शरीर को संभालने में, और अंत समय में शरीर और पैसा दोनों यहां रख के चला जाता है वो। तुम समझे में क्या, आधी जिंदगी पैसा के पीछे, आधी जिंदगी शरीर के पीछे, और वही शरीर पैसा पूरी जिंदगी तुमने दाव पे लगा दी, यहां छोड़ के अकेले निकल जाओ। कोई शर्म है कि नहीं तुम मेरे पास? जीवन का निर्णय इससे होगा, अगले समाधि का निर्णय और सदगति का और परम गति यहां से तय होगी। सुवास चाहिए कि सौंदर्य चाहिए? नहीं बोलो आप, वेला लाया हूं नहीं कोई जिंदगी में पहली बार इस रूट पे कभी आना ही नहीं हुआ। और आज का आपने सब्जेक्ट दिया है नहीं ऐसो जन्म बार बार। आपको मालूम नहीं तो तुम कर्म ग्रंथ पढ़े नहीं तो फिर भी बताऊं, आपका जो पुण्य है उससे कई गुना ज्यादा पुण्य देवलोक का हो सकता है, देवगति का कई गुना ज्यादा। मल्टीप्लाई करो तो तुम सोच नहीं पाएंगे इतना पुण्य। आज वो सभा नहीं है कि तुम समझ सको। बाकी बताओ तो तुम्हारे पास पुण्य देवलोक के पुण्य के सामने तुम भिखारी हो। एक साथ संख्यात असंख्यात रूप कर सकते हैं, न कभी पसीना, न कभी रोग, न जन्म की वेदना। अब जो अब जो अब जो अब जो अब जो रुपये के मालिक जन्म के पहले दिन से बिना पुरुषार्थ, न लेटरिन न यूरिन, इतनी बड़ी ताकत रखने वाला देवता पुण्य के हिसाब से तो आगे है, मगर भगवान महावीर ने किसी के जीवन की प्रशंसा की है, वो आदमी के जीवन की प्रशंसा की है, क्योंकि देवगति का पुण्य जबरदस्त है, मगर गुण के क्षेत्र में आदमी का कोई मुकाबला नहीं। आप क्या चाहते हो? तुम्हें दवा, आपने किसी दवाई ली हो और दवाई पर यदि आप एक्सपायर डेट देखते हो तो आपके मन में फीलिंग क्या होता है? हाँ नहीं, एक्सपायर डेट आई नहीं अभी। आप कोई भी दवा मेडिकल स्टोर में लेने के लिए तो आपके एक्सपायर डेट तो आएगी ना, बराबर। मगर जब तक वो टाइम नहीं आया तब तक क्या करेंगे? दवा का रोएंगे कि उपयोग कर लेंगे, बराबर। माने हर दवा पे एक्सपायर डेट देखने के बाद आप कोई डरते नहीं हो, आप रोते भी नहीं हो, रोते भी नहीं हो, डरते भी नहीं हो। आप समझते हो वो डेट आने के पहले इनकी यूटिलिटी जो है वो कर दो, बात खत्म करो। मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, मेरे और आपके जीवन पर एक्सपायर डेट लिखी हुई है। सच बोलो, क्या करना है? मौत आने के पहले जीवन से जितना हो सके उतना सदुपयोग करना है, या डरते रहना है या रोते रहना है, क्या करना है? एक्सपायर डेट देख करके आदमी सावध बन जाता है, चलो पहले काम कर लो। तो दवाई की एक्सपायर डेट तो कोई भी हो सकती है, मगर आपके और मेरे जीवन की एक्सपायर डेट का तो कोई पता नहीं। ત્રણ ત્રણ વાત તમને કરી દઉં। માચીસમાં રહેલી કઈ કાંડીનો નંબર ક્યારે લાગી જાય કંઈ ખબર નહીં પડે। નીચેવાળી ઉપર અને ઉપરવાળી બની શકે ને આવું?
નીચે.
બેટ્સમેનને માટે કયો બોલ છેલ્લો છે એની ખબર નહીં પડે। આપણા જીવન માટે કયો સમય છેલ્લો છે એની આપણને ખબર નથી। बैट्समैन यही सोचता है जब जब तक क्रीज पर हूं ना सब ताकत दिखा दो, एक बार आउट होने के बाद वापिस जाऊंगा, मेरे पास नो रिवर्स, बात खत्म हो गई। मैं आपको ये पूछना चाहता हूं, जीवन खत्म होने के पहले आपको पूछना, आपके मन में क्या भाव है? आपका जीवन खत्म होने के पहले आपके मन में यदि कोई भाव उठता है, वो कौन सा भाव उठता है? જીવન પૂરું થાય પહેલા તમે શું કરવા માંગો છો પૂછી લઉં તમને। क्या है? नहीं बोलो, आपके मन में जो है बोलो। आपका जीवन खत्म होने के पहले what you would like to have, what you would like to be, what you wish. લીલીવાડી એટલે શું? આમ બરાબર। અને આમ તમને કહું, તમે લીલીવાડી મૂકીને જાઓ પણ બળશો તો સૂકા લાકડામાં, કોઈ લીલા લાકડા બળે? કોઈ દી જોયું લીલા લાકડા પર કોઈ બળ્યો? ખાલી બોલવા માટે લીલી લાકડી વાડી. ખાલી એટલો તો જવાબ આપો કે તમે શું ઈચ્છો છો? જે જીવન બાકી છે ગુરુદેવ, એ જીવન બાબા આટલું કામ કરી લેવું છે। તમે અમને પૂછો ક્યારે બનીશ હું સાચો રે સંત, ક્યારે થશે મારા ભવનો રે અંત? એક જ અરમાન છે મને, મારું જીવન સુગંધિત બને। કેવી સરસ મજાની કડીઓમાં કેટલા ભાવ ભરેલા છે। ઓરસિયામાં સુખડ ભલે ઘસાતી, પણ દરેક પળે સુવાસ ફેલાવે છે। જીવન ભલે ખલાસ થાય પણ જ્યાં જાઉં ત્યાં દરેકને હું ગમતો જાઉં। ફૂલ કરમાય છે પેલા સુવાસ, અરે પગ નીચે કચડી નાખો તો પણ ફૂલ કે જે સુવાસ સિવાય કઈ મૂકીશ નહીં, મારી આ ગુડવિલ છે।
બને ન બને પછીની વાત, પણ તમારા અરમાન શું, બને કે ન બને? મે બી પોસિબલ, તમે જે ઈચ્છો છો હું પણ, મને ખબર છે મોક્ષ મેળવવો છે, પણ મને ખબર છે કે જીવનના અંત સમય સુધી મળે, પણ મારી ઈચ્છા તો એ જ છે. आपके मन में अरमान क्या है? जीवन खत्म होने के पहले what you wish? भगवान करे ये ताकत मेरे पास आ जाए तो गुरुदेव, हर तीर्थंकर भगवान ने ये सोचा था, जो होवे मुझे शक्ति इसी, यदि मेरे पास आ जाए वो ताकत, हुआ नहीं हुआ बात अलग है, मगर वो तो तीर्थंकर बन गए। गीत के साथ, गति के साथ गीत चाहिए, सौंदर्य के साथ सुवास चाहिए, और नंबर 3 सफलता के साथ सार्थकता चाहिए। नहीं ऐसो जन्म बार बार। दाऊद इब्राहिम को सफलता मिल सकती है, मगर जीवन सार्थक नहीं बन सकता। आप जो सुबह से लेकर रात तक भागते हो सफल जीवन के लिए कि सार्थक जीवन के लिए, क्या करेंगे? जो सफलता दुनिया के एक नंबर को डॉन को भी मिल सकती है, वही सफलता आपका जीवन का गोल, सार्थक जीवन। रात को सोते वक्त या जीवन के अंत समय तक आपको जाने में संतुष्टि हो, कमाल का जीवन समाप्त करके जा रहा हूं मैं, कोई दुख नहीं। एक बार अब तुम ऑब्जर्वेशन करो और आपको लगे कि भगवान करे क्या कमाल। मैं आपको बताना चाहता हूं, मैं घाटकोपर में था, एक लड़का मुझे मिलने के लिए महाराज साहब प्रभु के मंदिर में दर्शन करने के लिए जा रहा था और पूजा के वस्त्र में एक बहन ने मुझे रोका, भाई 2 मिनट, क्या काम है बहन? बहुत गरीब परिवार से हूं, मेरी बेटी की वापी में शादी है, सिर्फ 2 साड़ी चाहिए। बहन अभी अष्ट प्रकारी पूजा करने के लिए जा रहा हूं, अब यहां बैठो, मैं वापिस आता हूं, फिर बात करता हूं। महाराज साहब वापिस आया। वापिस आने के बाद बहन को कहा, बहन एक काम करेगी क्या, यहां बात मजा नहीं आएगी, गाड़ी में बैठ जा, मेरे घर पे मैं बात करता हूँ। महाराज साहब बहन को गाड़ी में बिठाया, घर पे जाके बहन को पूछा, बोलो बहन क्या है? वही जो मैंने आपको बताया हो, एक लौती बेटी, इनकी शादी, 2 ही साड़ी, कुछ नहीं चाहती हूँ, आप चाहते हो तो पक्का कर सकते हो, मैंने जो आपको कहा वो सही है। बहन इतना अविश्वास मैं कभी नहीं करता हूं, आप सच बोलती होंगी पक्का।
सच बोलो, अभी वो दृष्टांत कितना आगे चला फिर बात करूंगा। आपको पूछना चाहता हूं, ऐसी कोई बात किसी भी व्यक्ति के मुँह से पहली बार आपको सुनने को मिले तब वो सच्ची होगी बहन, ऐसा लगता है कि थोड़ा डाउट पैदा हो जाता है। मदद करना तो अलग बात है ना। नहीं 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 नहीं, तुम इसको मामूली मत मानना। कोई भी दुखी आदमी आपके पास हाथ फैलाता है, उनको आपके पहले नंबर में तो ये होता है सारा झूठा होगा, तो यही होता है ना। कहाँ तुम 2 रुपया, 10 रुपया, 20, 200 रुपया लेने के लिए सामने वाले को सीधा झूठा ही, गलत ही, चीटर ही मान लेना, ये तुम्हारी मानसिकता। बहन को मैंने बोल दिया, बहन ऐसा कोई अविश्वास नहीं है। महाराज साहब मेरी पत्नी बाजू में थी, जब बात चलती थी तब 2 साड़ी की बात निकली ने, मेरी पत्नी ने अभी बाजी संभाल ली। उसने बहन को कहा, बहन 2 साड़ी आपकी बेटी, एक लौती बेटी, शादी जैसा प्रसंग, 2 ही साड़ी से क्या होगा। बहन मांगू तो एक मंदिर की प्रीमाइसिस में आई थी मांगने के लिए, इससे तो ज़्यादा उम्मीद मैं गरीब होने के नाते कर भी तो क्या सकती हूँ। खैर एक काम करो, बड़े संपन्न परिवार से मैं हूँ, ये इतना बड़ा बंगला और करीबन 4 तो गाड़ी है मेरे पास, दो साड़ी देना आपकी इच्छा बराबर है, मगर 2 ही साड़ी देकर आपको रवाना करा, हमारी गुडविल का भी तो प्रश्न है। एक काम करो बहन, मेरे पास 2 कबाट भर के साड़ी पड़ी है, यहाँ से मैं आपके लिए 50 साड़ी देना चाहती हूँ। महाराज साहब लाखों जन्म की साधना के बाद ऐसी धर्म पत्नी मिलती है, और 50 साड़ी में से महाराज साहब एक भी साड़ी 2-3 हजार के इससे कम कोई साड़ी नहीं। और ये बात भी मैं करता हूँ करीबन 20 साल पहले की। महाराज साहब वो बहन को देखा, इनकी आंख के आंसू को देख करके लगा, और सबसे बड़ा आनंद तो महाराज साहब वो आया, मंदिर में अष्ट प्रकारी पूजा करने के लिए जाने वाले बहुत थे, बहन ने मुझे ही पसंद किया, सबसे ज्यादा आनंद तो वो था महाराज साहब। तुम ये सोच सकते हो, ये हृदय की उदारता सोच सकते हो, एक बार उनके पक्ष में तुम खुद को रखो, क्या लगेगा। महाराज साहब जब पत्नी ने ये उदारता बता दी तब मैंने कहा पत्नी को कि बस इतना ही हो गया, 2 साड़ी के सामने 50 देने की तेरी ये उदारता, तो अभी मैं तुझे एक और बात करना चाहता हूं। बहन खड़ी होने के लिए तैयार तो रोक दिया, बहन जाने की जल्दबाजी मत करो, ये इतनी साड़ी ही मेरे पत्नी के पास नहीं है, गहने का सेट भी तो है डबल।
કંગન, અંગૂઠી, બંગડી, સોનાની વીંટી, નેકલેસ મારી ધર્મપત્નીને કીધું આપ્યું જ છે ને, હવે બાકી ન રાખ. અને મારા સાહેબ તિજોરીમાંથી આખો સોનાનો સેટ કાઢ્યો અને સોનાનો સેટ બેનને આપ્યો. સાડી અપાઈ ગઈ, 50 સોનાનો સેટ આપ્યો. પછી મારા સાહેબ મારાથી રેવાયું નહીં અને બેનને મેં કીધું, બેન અભી એક બાત ખત્મ કર દે, जब मैं 50 साड़ी भी दे सकता हूँ, गहने का पूरा सेट भी दे सकता हूँ, तो आज एक बात कहूँ तुझे, तेरी लड़की अब से मेरी लड़की बन जाती है, शादी का पूरा खर्च मैं उठा लूँगा। महाराज साहब स्पेशल बस लेकर के जाने का वादा किया। एक माहौल देखा महाराज से लगा जिंदगी सार्थक बन गई। एक दिन आपकी जिंदगी में ऐसा अनुभव तुम करके जाएंगे परलोक में। साइकिल का ठिकाना नहीं था, तो मेरे पास BMW की गाड़ी आ गई, ठीक है, कौन पूछता है। चाहे आपका घर कितना भी बड़ा बन गया, कितने लोगों के लिए घर विश्राम रूप बन गया, बड़ा घर महत्वपूर्ण नहीं, कितने लोगों के लिए आपका घर विश्राम रूप बन गया। आया मेरे घर में वो गुरुदेव मस्त हो गया। गति चाहिए मगर गीत के साथ, सौंदर्य चाहिए मगर सुवास के साथ, और सफलता चाहिए सार्थकता के साथ। आप समझ लेना, मैं गति का विरोध भगवान भी नहीं करते। स्वयं तीर्थंकर भगवान अनंत पुण्य के मालिक होते, इतना सौंदर्य उनके पास होता है। कई चक्रवर्ती मर के मोक्ष में चले गए, सौंदर्य जबरदस्त, सुवास में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं। आपने मुझे वेलाल में बुलाया, मैं आया, आनंद आया। मेरे से आप क्या चाहते हो, हृदय से बोलो। कोई यहां से निकल जाने के बाद ये मत बोलना गुरुदेव आए थे, जाके आए, स्वामी वत्सल कर दिया, नौकरशी कर दी, बैंड मन नहीं, वो ठीक है, वो ठीक है, आपकी उदारता, उनको मैं धन्यवाद देता हूं। मगर यहां से तुम क्या लेके जाने वाले हो गुरुदेव? आज से जीवन का राह बदलने का मन हो गया। बहुत दौड़ा, बहुत भागा गुरुदेव, चार लोगों ने मुझे सम्मान दिया, मगर अंदर से खोखला बन गया। એક નાનકડી વાત તમને બધાને જોઈને એમ લાગે છે તમે સોનાની ફ્રેમના ચશ્મા મેળવવા માટે આંખનો સોદો કરી બેઠા છો. ફ્રેમ તમારી અહીંયા સોનાની આવી ગઈ, આંખનો સોદો કરી બેઠા તમે. ફ્રેમ ન મળે તો ચાલે, આંખ તો ટકવી જોઈએ ને. कितने बार आते हो वेलाल में? एक साल में 12 बार, ज्यादा क्यों नहीं? બરાબર છે. हैं?
એટલે એ તો બરાબર છે, પણ આમ મહિનામાં 12 જ વાર કેમ આવો એમ? વર્ષમાં 12 બરાબર કેમ? તો વધારે વાર કેમ ના હોય એમ? શહેરમાં જિંદગી શું કરો છો? શું શહેરમાં તમે વ્યસ્ત બની ગયા એટલે શું કરો છો? હિસાબ તો આપો. પણ કામ ધંધો કામ એ નથી ને ધંધો નથી, ટોપ છે બધું. હાવ નવરા ધૂપ બેઠા છો. હે, વોટ્સઅપ ને Facebook, હા એટલે ઠીક છે. એ તો હવે કંઈ કથા કરવા જેવી નથી, કારણ કે હવે યુનિવર્સલ રોગ છે. હા, એક સમય હતો કે આપણે પૂછીએ ને શેના વિના ના ચાલે તો કે પૈસા વિના. હવે પૂછો તો કે મોબાઈલ વિના, પૈસો ગયો. આ એવી રીતે અને આમ ખબર નહીં તમારા આખા શરીરનો કબજો જમાવીને મેળે મોબાઈલ. કારણ કે હવે અત્યારે કરવાની કોઈ અર્થ નથી, કારણ કે એ નશામાંથી તમે, તમારો પરિવાર, તમારા બાળકો પૂરેપૂરા તમે એને નશામાં વ્યસ્ત કરાય. હવે તો આ માતાઓ પણ એવી થઈ ગઈ છે. નહીં, બાબાને જન્મ આપ્યા પછી 2-3 વર્ષનો બાબો રડે, એને સ્તનપાન વગેરે કરાવવું પડે કે એને સમય આપવો પડે, એની ઝંઝટમાંથી મુક્ત થવા માટે મા પણ બાબાના હાથમાં મોબાઈલ પકડાવી દેવાની. માને પણ બાબાને સમય આપવાની ઈચ્છા નથી, જન્મ આપવાની તૈયારી હતી, સમય આપવાની ઈચ્છા નથી. એમ I right? સમય જ સમય છે તમારી. એમાં એડવાન્સ ટેકનોલોજીએ સમયની તો ખૂબ અનુકૂળતા કરી આપી. એક સમય હતો ને કે બહેનોનો કપડાં ધોવામાં સમય જતો, પાણી ગરમ કરવામાં, રસોઈ બનાવવામાં, બરાબર છે? હું જે બોલું છું બરાબર ને? હવે બધો સમય બચી ગયો ને, હે? તો પણ સમય નથી, ક્યાં જાય? તમારા ઘરની સિરિયલ જુઓ. એક બેન મશીન લેવા ગયા છે કંઈક રસોઈ બનાવવાનું, એટલે સીધું પૂછ્યું કે આ મશીનનો ઉપયોગ શું? તો કે બેન તમે લઈ જાઓ, 50% તમારું કામ ઓછું કરી આપશે. એટલે બોલો વેચનારો ખુશ થઈ ગયો, 50% કામ ઓછું, એમાં મશીનની એટલી બધી તાકાત. તો કે એક કામ કરો, 2 મશીન આપી દો. 100%. ફરી વાર કહી દઉં, વિજ્ઞાને ગતિ આપી, ગીત આપવાની તાકાત ધર્મની હતી, એને તમે નિગ્લેક્ટ કરી નાખ્યો. સમય બચાવવાનું કામ વિજ્ઞાને કર્યું, પણ સમયનો સદુપયોગ કેવી રીતે કરવો એ તાકાત ધર્મ પાસે હતી અને એ ધર્મ આગળ તમે આવ્યા નહીં. ખેર આપકી જો બાત, भगवान की परम करुणा, गुरुदेव की अनंत कृपा, जो पाया हूं, जो मैं फील कर रहा हूं, उनको लेकर के कभी कभी आप सबको देख कर के पीड़ा होती है। जो पराधीन है वो पाने के पीछे तुम दौड़ रहे हो, जो स्वाधीन है वहां तुम्हारी नजर ही नहीं है। संपत्ति पराधीन, शांति स्वाधीन।
पैसा पराधीन, प्रसन्नता स्वाधीन, पुण्य पराधीन, गुण स्वाधीन, सौंदर्य पराधीन, सुमा स्वाधीन। जब आप चाहो तब आपके हाथ में ले सकते हो और वो आपको दिखाई नहीं पड़ता है। અને એક વાત કહી દઉં, આ ઘડિયાળનું તમારો દીકરો રમકડું બનાવે, તમે ના પાડો ને, બરાબર છે ને? आप क्यों ये ना बोलेंगे? इसके लिए कि वस्तु का उपयोग कैसे करना चाहिए वो अक्कल बेटे के पास नहीं। ओके, आपकी ऑफिस में काम करने वाला मैनेजर हो जिनको तुम 2 लाख की सैलरी देते हो, और मे बी पॉसिबल आपकी ऑफिस में कचरा निकालने वाला नहीं आया हो, आप मैनेजर को कचरा निकालने का काम देंगे? आपका नौकर होने के बावजूद देंगे? नहीं देंगे। क्या, क्यों नहीं? हाँ, आप बोलो महाराज साहब, वस्तु का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए, इसी तरह व्यक्ति का भी दुरुपयोग नहीं होना चाहिए। ओके, बराबर समझ गया ना? अभी मैं आपको तीसरी बात पूछना चाहता हूँ, वस्तु का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए, व्यक्ति का दुरुपयोग नहीं होना चाहिए, मन का दुरुपयोग कैसे होना चाहिए? जिस मन से मैं खुद परमात्मा बन सकता हूं वो मन को मैंने कहाँ रोका है? आपको मैं पूछना, आपने कभी भी सोचा कि गुरुदेव वस्तु का दुरुपयोग नहीं, व्यक्ति का दुरुपयोग नहीं? नहीं, बिल्कुल नहीं। आप यदि मेरे साथ आते हो और उपास्य का दरवाजा एक्स फॉर एग्जाम्पल बंद है, मितेश मेरे साथ हो, आप सब बोलो मुझे वो दरवाजा खोलने देंगे? नहीं, आप खुद भागेंगे। गुरुदेव आप रुको मैं खोल दूँ। क्यों गुरुदेव? आपका वो स्थान नहीं है दरवाजा खोलने का, मैं कर सकता हूं। मेरे शिष्य में मुझे कोई काम नहीं कर देते। गुरुदेव आप गुरुदेव हो, मैं आपको सिर्फ इतना ही, वस्तु का उपयोग सही होना चाहिए, व्यक्ति का उपयोग सही होना चाहिए, मन का उपयोग कैसा होना चाहिए और आप कैसा उपयोग कर रहे हो। जो मन मुझे परमात्मा बना सकता है वो मन से मैं सातवीं नरक में जाने की सोच सकता हूं, यह दुरुपयोग। क्लेशे वासित मन संसार, क्लेश रहित मन ते भव पार। यही मन संसार, यही मन मुक्ति। तू कौरव तू पांडव मनवा, तू रावण तू राम, હૈયાના કુરુક્ષેત્ર પર પડપડનો સંગ્રામ, મનવા તું રાવણ તું રામ. સરપંચજીએ સરસ વાત કરી, મને ગમી, પણ હવે મારે પણ થોડી વાત કરવી છે. કેટલા એવોર્ડ મળ્યા ગામને? આ ગામને કેટલા એવોર્ડ મળ્યા? આ ગામના રહેનારી વ્યક્તિને કેટલા એવોર્ડ મળ્યા? નહીં, ગામને મળ્યા તો સમજાઈ ગયું, પણ આ ગામમાં જે બધા ખોપરીબાજ રહે છે એમાં એવોર્ડ કેટલા મળ્યા? જવાબ આપો. એટલે આમ 4 એવોર્ડ શેના મળ્યા?
નિર્માણ કામનો
એટલે ગામ સ્વચ્છ થયું એમ બોલો, બરાબર. માણસનું મન કેટલું સ્વચ્છ થયું એનો આનંદ મને પણ, તમારા કરતાં મને આનંદ. પણ અબ્દુલ કલામે આખું ગામ સ્વચ્છ રહ્યું એને એવોર્ડ આપ્યો. આજે હું પણ એવોર્ડ આપું, કોઈનું મન સ્વચ્છ હોય તો આપી દઉં, નથી એવું નથી કહેતો. 4 એવોર્ડ પણ બહુ મોટી વાત છે. પણ એક વાત તમને કીધું, હવે વાત નીકળી ત્યારે અમે વિહાર કરતા કરતા हम छत्तीसगढ़ जा रहे थे ना, महाराष्ट्र के बॉर्डर के पास मैं जब गया ना तब एक बहुत बड़ा बोर्ड देखा और वो बोर्ड में ऐसा लिखा था, टंटा मुक्त गांव। समझ में नहीं आया। गांव में छगन भाई मगन भाई बोर्ड बहुत लिखता है ना, टंटा मुक्त गांव। अंदर गया, पूछा भाई ये कौन सा गांव, टंटा मुक्त गांव? मैंने माना साहब यहाँ टंटा माने झगड़ा, पूरे गांव में कोई झगड़ा नहीं हमारे साथ। मैं हैरान, यहाँ हमारा साहब पुलिस नहीं है, यहाँ कोर्ट नहीं है, कभी यहाँ बबाल कुछ होता ही नहीं। गांव की आबादी 10,000, 20,000, 15,000, कमाल। न कभी रैप, न कभी छेड़ती, न कभी किसी लड़की की मजाक, नथिंग एल्स। पूरे गांव में कहीं भी झगड़ा नहीं। मैंने बोला कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, गांव में दो वृद्ध पुरुष है, उनके पास आकर के हमारे साथ बात करते, वो जो डिसीजन दिया फाइनल। और गवर्नमेंट की ओर से हमारे साहब ऐसे गांव को हर साल 15 लाख रुपया दिए जाते गांव के विकास के लिए। ये मैं खुद देख के आया। और अभी बात बताऊँ, एक गांव को देखा होता तो ठीक है, पूरी की पूरी गांव की लाइन, एक गांव को छोड़ के दूसरे गांव, दूसरे, तीसरे, हर जगह टंटा मुक्त गांव, टंटा मुक्त गांव, टंटा मुक्त गांव। હવે મારી એક ઈચ્છા તમને પૂછી લઉં, હા પાડો તો અહીંયા જે પણ બેઠા છે એના ઘર ઉપર આવું બોર્ડ લગાડી શકાશે, ટંટા મુક્ત ઘર? એકાદ ઘર, આખું ઘર ટંટા મુક્ત ઘર છે. છે કે હિંમત તમારી? ગામના ગામ જોઈને આવ્યો છું, જોઈને આવ્યો છું. 10,000, 12,000, 20,000ની વસ્તીમાં કોઈ ઝઘડો નહીં. વર્ષો સુધી મારા સાહેબ અમારા ગામને એવોર્ડ મળતો જ ચાલે છે. મામૂલી વાત નથી, તમે કલ્પી શકો છો ને. એક ઘરના 5 સભ્યમાં જો ઝઘડા થયા કરે, 20,000ના ગામમાં ઝઘડો નહીં, શું હાઈટ ઉપર આ લોકો હશે? અરમાન ઉતરી ગયા મારા મને એમ થયું હિન્દુસ્તાનમાં આવા ગામ અને એની વચ્ચે હું. એવા ગામોમાંથી અમારો વિહાર હતો કે જ્યાં કુછ થાય નહીં, નગર થા, મંદિર થા, ન ઉપાસ था, गुचरी के लिए भी व्यवस्था रखनी पड़ी थी। हमारे साथ एक भाई था, उनको 30 लीटर दूध चाहिए था और किसी पूछा भाई 30 लीटर दूध, 30 लीटर, उसने बोला इस गांव में किसी भी घर पे तुम चले जाओ, किसी भी घर पे, इनके घर पे जाओ ये नहीं है, गांव खुला पड़ा है, किसी के चले जाओ, आपको 30 लीटर दूध टोटली फ्री मिल जाएगा। हमारे वहाँ कोई दूध का पैसा लेता ही नहीं। इनके सामने तुम खुद को रख देना, सब पता चलेगा where you are, where they are. खैर ठीक आपकी बात।
ત્રણ ત્રણ વાત તમને મેં કરી. ગીત પછી ગતિ, सुवास के बाद सौंदर्य, सार्थकता के बाद सफलता। वस्तु का सही उपयोग होना चाहिए, व्यक्ति का सही उपयोग होना चाहिए। इससे भी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात है हमारे मन का उपयोग सही होना चाहिए। वस्तु का सही उपयोग, व्यक्ति का सही उपयोग मेरी और आपकी सदगति कर देंगे, गारंटी नहीं, मगर मन का उपयोग यदि सही हुआ, सदगति और परम गति दोनों आपके हाथ में। ये ताकत भगवान महावीर ने मुझे और आपको बताई है। અને એ જ વાત થોડી તમને કહું, વડોદરાનું ચોમાસું કરી આવ્યો. પરિવર્તનની જે હેલી મગજ કામ ન કરે એવા પરિવર્તન આજના કાળના વર્તમાન કાલીન દ્રષ્ટાંતો. અને મેં ખાલી પ્રવચનમાં બાત મૂકી હતી. 4 महीने के Pravachan सुनने के बाद जिसने ठोस परिवर्तन किया हो वो रूबरू में आकर के मुझे मिले, मैं जानना चाहता हूँ। ખાલી એક નાનકડું સેમ્પલ આપી દઉં. મારા સાહેબ ઘરમાં પત્ની અને બા વચ્ચે ખૂબ ઘર્ષણ, ખૂબ ઘર્ષણ, એટલો બધો થાકી ગયો માણસ સાહેબ. એક દિવસ માણસ સાહેબ પત્નીને બાને બેસાડીને એમ કીધું, તમે મારી બંને આંખ છો, તમે કો એ આંખ ફોડી નાખો. હવે આનાથી થાકી ગયો છું, નથી આના પક્ષમાં, નથી આના પક્ષમાં, પક્ષની વાત છોડો, પણ મારી શાંતિ બિલકુલ ખલાસ થઈ ગઈ છે, તમે કો એમ કરું. એ દિવસથી મારા સાહેબ અમે ત્રણેય જણા પ્રવચનમાં આવતા હતા અને સમાધાન કર્યું પત્નીએ, આજ પછી આ ફરિયાદ નહીં આવે. ખાલી એક જ મિનિટમાં વાત કરું માનસ સાહેબ, એક જ ઘરમાં બે રસોડાની વાત ચાલતી હતી. બા કે હું રસોડું જુદું કરું અને પત્ની કે રસોડું જુદું કરું. આજે સ્થિતિ એ આવી માનસ સાહેબ, આ Pravachan પછી બા સાહેબ પત્ની જ્યારે પણ પિયર જાય છે ને, બરાબર સમજ્યા ને, પત્ની જ્યારે પણ પિયર જાય છે ને ત્યારે માનસ સાહેબ બાને આગ્રહ કરે છે, મમ્મી તમે મારી સાથે પિયર નહીં આવો તો હું આ ઘરમાંથી નીકળીશ નહીં. જેટલો ટાઈમ પત્ની પિયર રહે છે મારી બાને પિયર ભેગી લેતી જાય છે. આ પરિવર્તન વિચારી ન શકાય કે આ ડાયવર્ઝન આવી શકે. આવું પરિવર્તન તમારી દુનિયામાં, તમારા સંસારમાં, તમારા વાતાવરણમાં રહીને જે લોકોએ કર્યું એવા કદાચ 140 પ્રસંગો મારી આગળ આવ્યા. એમને મારે થોડા ઓછા વત્તા કરવા પડ્યા.
કરી શકે ના કોઈ તારા ગુણોના સરવાળા, યુગો સુધી ઝળહળશે ભુવન ભાનુના અજવાળા. યુગો સુધી ઝળહળશે ભુવન ભાનુના અજવાળા. હો કેમ ભૂલીશું તુજને ઓ જીન શાસનના રખવાળા, યુગો સુધી ઝળહળશે ભુવન ભાનુના અજવાળા.